नमस्कार दोस्तों, चलिए करते हैं vaibhav global limited share का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं इस शेयर में हमें एक धमाकेदार तेजी कब देखने को मिलेगी। और दोस्तों अंत में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि ये शेयर हमें शॉर्ट टर्म में कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं vaibhav global share में इंपॉर्टेंट सपोर्ट की, तो यहाँ पर दोस्तों सिर्फ एक ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, वो है टू नाइन्टी फोर रुपीज़ का लेवल। दोस्तों ये वाला जो लेवल है, ये लेवल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि दोस्तों इस शेयर में हमें जब एक लगातार गिरावट देखने को मिली थी तब इस शेयर ने इसी जोन में सपोर्ट लिया था। यहाँ पर आप देख सकते हो ये शेयर अभी इसी लेवल पर टिका हुआ है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि 294 का जोन एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों 317 रुपीज़ का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि यहाँ पर ये शेयर कई बार रेजिस्टेंस फेस कर चुका है। तो अगर ये शेयर 317 का लेवल ब्रेक करता है तो जो दूसरा रेजिस्टेंस है इस शेयर में वो है 329 रुपीज़ का लेवल। यहाँ पर आप देख सकते हो पहले इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया है। दोस्तों अगर ये शेयर 329 के भी ऊपर जाता है तो उसके बाद इस शेयर में हमें एक बहुत ही धमाकेदार तेजी देखने को मिल सकती है। आइए अब हम अप्लाई करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो दोस्तों जब तक मैं यहाँ पर टेक्निकल इंडिकेटर्स को अप्लाई कर रहा हूँ तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो M A C D apply हो चुका है। एम ए सी डी में पॉजिटिव हिस्टोग्राम जनरेट हो रहे हैं और रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स अभी न्यूट्रल दिखाई दे रहा है। तो हम कह सकते हैं कि एम ए सी डी बुलिश है, पर आर एस आई अभी इतना बुलिश नहीं है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर अगर ये शेयर अपना 317 के ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो उसके बाद आप इस शेयर में खरीदारी कर सकते हो। सबसे पहला टारगेट रहेगा इस शेयर में मेरा थ्री थर्टी रुपीज़ का लेवल, दूसरा टारगेट रहेगा थ्री फिफ्टी रुपीज़ का लेवल और उसके बाद ये शेयर थ्री सेवेंटी रुपीज़ तक भी जा सकता है शॉर्ट टर्म में। पर दोस्तों अगर ये शेयर इस लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं करता तो यहाँ पर गिरावट आने की भी संभावना रहेगी। इसलिए अगर आपके पास अभी कोई भी होल्डिंग है तो 290 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।